हाय एवरीवन, तो आज हम अपने Maths Playlist का क्वेश्चन नंबर टू करेंगे, ठीक है। Leetcode number 587 hard level का क्वेश्चन है, क्वेश्चन टफ है बट अच्छा है और एक काफ़ी एडवांस टॉपिक पर है, ठीक है। बट इसको समझाएँगे तो मैथमेटिकली आपको ईजिली समझ में आ जाएगा और आप कोड ज़रूर से कर सकोगे। जो मैं स्टोरी बताऊंगा सेम स्टोरी आपको कोड में बस उतार देना है, ठीक है। तो चलो आगे देखते हैं। क्वेश्चन का नाम है इरेक्ट the Fence. ये क्वेश्चन Google ने पूछा था, ठीक है। और इसका इनपुट और आउटपुट देख लेते हैं और देखते हैं कि क्वेश्चन क्या कहना चाह रहा है। देखो, आपको इसको इसमें इनपुट में कोऑर्डिनेट्स दिए रहेंगे टू डायमेंशन प्लेन का, है ना। ये सारे कोऑर्डिनेट्स हैं एक्स एक्सिस वाई एक्सिस के, है ना। X coordinate Y coordinate, X coordinate Y coordinate, तो ऐसे सारे पॉइंट्स दे रखे हैं, ठीक है। इसको मैं यहाँ प्लॉट कर दे रहा हूँ, देखो इसमें मैंने प्लॉट कर दिया। और ये जो पॉइंट्स हैं ना वो ट्री के प्लॉट पॉइंट्स हैं, यहाँ पर ट्री लगे हुए हैं, ठीक है। यहाँ हर जगह ट्री लगे हुए हैं। तो ये बोल रहा है ना कि आपको फेंसिंग करनी है और फेंसिंग ऐसे करनी है कि सारे के सारे ट्रीज उस Fence के अंदर होने चाहिए, या तो Fence के बाउंड्री में भी हो सकते हैं, पेरीमीटर पे, ठीक है। और फेंसिंग थोड़ा महंगा है, तो ये आपसे पूछ रहा है कि सब ऐसा फेंसिंग करो जिससे मतलब काफ़ी सस्ता हो, यानी कि कम से कम Fence लगे। और दूसरी दूसरी बात ये कि आपको ये आउटपुट में क्या भेजना है, आपको आउटपुट बताना है कि कौन-कौन से जो ट्रीज़ हैं वो आपके फेंसिंग पर हैं, Fence के अंदर नहीं, फेंसिंग पर है, जैसे पेरीमीटर पर है। कौन-कौन से ट्रीज़ हैं जो एग्जैक्टली Fence, Fence जो है ना, जो वायर लगाए लगाओगे आप, Fence लगाओगे, एग्जैक्टली वहीं पर वो ट्री है, यानी कि पेरीमीटर में है, ठीक है। तो वही दो पॉइंट है। पहला कि आप सबसे सस्ता तरीके, सबसे सस्ते तरीके से फेंसिंग करो, है ना, कम वायर लगना चाहिए क्योंकि महंगा है। दूसरा, रिटर्न ट्री कोऑर्डिनेट्स, ठीक है, आपको which are exactly located on fence perimeter, ठीक है, जो एकदम बाउंड्री पर है, ठीक है। तो जैसे एग्जांपल में ये दे रखा था, अब मैंने क्या कहा कि मैंने देखा, मैंने देखा कि बहुत सारे तरीके हैं इसको Fence करने का। एक तो ये दिख रहा है मुझे, है ना, एक तो ये दिख रहा है, एक ये दिख रहा है, एक ये दिख रहा है। तो एक चीज़ देखो, अगर, अगर आप ऐसे Fence करते हो तो इसमें देख रहे हो सारे ट्री जो है पेरीमीटर पे ही है। ये रहा यहाँ पर, एक यहाँ पर, कलर चेंज कर लेते हैं इसका, सारे ट्रीज जो है पेरीमीटर पे ही है, है ना। बट देखो यहाँ पर वायर आपका ज़्यादा लगा है, ठीक है। और देखते हैं आगे, इसमें भी सारे ट्री पैरामीटर पर है, पेरीमीटर पर है, है ना। इसमें कुछ वायर्स लगे होंगे, इसमें भी सारे ट्रीज पेरीमीटर पर है, इसमें भी सारे ट्रीज पेरीमीटर पर है, है ना। बहुत सारे तरीके हैं। और अब देखो इसमें से सबसे, सबसे कम वायर्स किस में लगे हैं, इसमें लगे हैं। ये थर्ड वाला जो डायग्राम है, ये पहला डायग्राम है, ये दूसरा डायग्राम है, ये चौथा है, ये थर्ड। तो थर्ड वाले में सबसे कम वायर लगा, क्योंकि देखो एक जो ट्री था ना बीच में, वो तो फेंसिंग के अंदर ही है ऑलरेडी। आपका काम हो गया कि ये कि सारे ट्री फेंसिंग के अंदर या तो पेरीमीटर पर है। और देखो इस ट्री को, इस ट्री को के पास टच करने के लिए आपको वायर की ज़रूरत ही नहीं पड़ी। यहाँ पर देखो हमने करा है, है ना, इधर भी देखो करा है टू में, फोर में भी देखो करा है, जबकि ज़रूरत ही नहीं थी, जबकि ये ट्री अकेला अंदर रह सकता है और वो हमारे कंडीशन को भी सेटिस्फाई कर रहा है कि वो पेरीमीटर के अंदर है, फेंसिंग के अंदर है हमारे, ठीक है। तो हमारा बेस्ट और सबसे सस्ता फेंसिंग यही होगा, थर्ड वाला। तो इसमें अब देखते हैं कि कौन-कौन से ट्री हैं जो कि एग्जैक्टली पेरीमीटर पर है। एक तो ये वाला हो गया, एक तो ये वाला हो गया, एक ये वाला, एक ये वाला, एक ये वाला। इनके कोऑर्डिनेट्स देख लेते हैं। अ, सबसे पहले इसकी बात करते हैं। इसकी कोऑर्डिनेट क्या है, वन कॉमा वन है, है ना। तो लिख लेते हैं वन कॉमा वन, और इसका कोऑर्डिनेट है टू कॉमा ज़ीरो, इसका कोऑर्डिनेट है, अ, फोर कॉमा टू, इसका कोऑर्डिनेट क्या है थ्री कॉमा थ्री, और इसका कोऑर्डिनेट है टू कॉमा फोर, ठीक है। यही आपका आंसर भी है। देखो one comma one, two comma zero, two comma four, three comma three, four comma two, है ना। तो ये आपको रिटर्न करना है। तो देखते हैं इसको कैसे सॉल्व कर सकते हैं। ओके,
तो चलो इस एग्जाम्पल से देखकर समझते हैं। यहाँ पर ध्यान दो, इस पे ध्यान दो, ठीक है। देखो ये तो आपको ऊपर समझ में आ ही गया होगा कि हम लोग को अगर फेंसिंग करनी हो तो भाई बाहर ही बाहर से कर दो, है ना, ऐसे। अंदर वाले को क्यों कनेक्ट करोगे ऐसे करके? मतलब मैं बोल रहा हूँ कि अंदर वाले को ऐसे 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 क्यों कनेक्ट करोगे, इतने वायर क्यों वेस्ट करोगे, ये गलत है। आप बाहर ही बाहर कर, कर दो ताकि सारे ट्री जो अंदर है वो भी तो फेंस के अंदर ही हो गए। बेस्ट है, सबसे सस्ता हो गया आपका ये, है ना, कम वायर्स में हो जाएगा। और आपके आंसर्स क्या क्या होंगे, जो जो पैरामीटर, जो जो पेरीमीटर्स पर है, ये वाला ट्री, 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 ये तो क्लियर हो गया। तो एक चीज़ आप देख रहे हो, ये जो डायग्राम बन रहा है ना ऐसे करके, ठीक है, ऐसे करके डायग्राम बन रहा है। देखो तो कन्वेक्स नेचर नहीं है इसका, कन्वेक्स नेचर। मैंने क्या बोला कि हम ऐसे स्ट्रक्चर को अवॉइड करेंगे, देख रहे हो, ऐसे जो अंदर घुस रहा है, मतलब ऐसा टाइप का, ये देख रहे हो, ये गड़बड़ है। कुछ अगर ऐसा मिल जाए ना हमें इस टाइप का, तो दिस इज फाइन, है ना। ठीक है, तो ये तो आपको पता चल गया कि आपको कॉन्वेक्स नेचर में ही पॉइंट्स को कनेक्ट करना है, है ना। फेंसिंग ऐसे करनी है कि कॉन्वेक्स ही रहे उसका नेचर, ठीक है, ऐसे नहीं होना चाहिए, है ना, ऐसे अंदर कनकेव नेचर नहीं होना चाहिए। ये कॉन्केव हो गया आपका, ये देख रहे हो आपने कॉन्केव बना दिया यहाँ पर कई बार, इधर ये कॉन्केव हो गया। तो कॉन्केव नहीं, we have to find a convex nature वाला डायग्राम, कन्वेक्स नेचर वाला फेंसिंग करना है हमें। ये चीज़ तो क्लियर हो गई, ठीक है। तो इस डायग्राम को देखो, ये हमारा तीन पॉइंट है, X one, X two, X three. तो दिस लुक्स फाइन, क्योंकि देखो अगर आप इसको देखोगे और इसको ऐसे कनेक्ट करोगे तो देख रहे हो कनकेव नेचर आ रहा है, सॉरी कन्वेक्स नेचर आ रहा है, ठीक है। प्रॉब्लम कब आ रही थी, जब मान लेते हैं कुछ ऐसा आ जा रहा था, है ना, ऐसा जब आ रहा था, थोड़ी देर पहले मैंने ऊपर डायग्राम बनाया था ना, कुछ ऐसा डायग्राम आ जा रहा था, ठीक है, ये गड़बड़ हो जाती, ठीक है। तो हमें ये हमारा करेक्ट है, है ना, कनकेव नेचर। तो इस, इस पर एक बार ध्यान देते हैं, ठीक है, इस पर एक बार ध्यान दो। ये देखो X two minus X one, Y two minus Y one, है ना। स्लोप ऐसे ही निकालते थे ना, याद करो बचपन में, Y two minus Y one by X two minus X one. तो ये हो गया, इसको मान लेते हैं पॉइंट वन और टू का स्लोप है, ये पॉइंट वन है, ये पॉइंट टू है, ये पॉइंट थ्री है, इसको एम वन टू मान लेते हैं, ठीक है। अब एम टू थ्री भी निकाल लेते हैं, टू थ्री, है ना, क्या होगा, Y three minus Y two by X two minus X three minus X two, X three minus X two, यहाँ तक क्लियर है। इसको मान लेते हैं एम टू थ्री, ठीक है। अब देखो ये हमने पी वन पी टू के बाद पी थ्री को क्यों ले पाए, क्योंकि मैच करने पर, कनेक्ट करने पर जो ये है ना कन-, कन्वेक्स नेचर दे रहा था, कन्वेक्स जैसा डायग्राम बन रहा था। तो ये क्यों बना, क्योंकि देखो एम टू थ्री का जो स्लोप है वो बड़ा है ना एम वन टू के स्लोप से। एम टू थ्री का स्लोप देखो, ध्यान दो, इसका स्लोप ज़्यादा है एम टू थ्री का, और एम वन टू का जो स्लोप है वो कम है, ठीक है। तभी हम ले पाए इसको, तभी वो कन्वेक्स दिख रहा है हमें, है ना, कभी कन्वेक्स जैसा डायग्राम बन रहा है। इसका मतलब क्या है कि M two three minus M one two greater than zero, है ना। एम टू थ्री जो है वो एम वन टू से बड़ा है, तभी तो कन्वेक्स जैसा ड-, बन रहा है फेंसिंग। इसको अगर सॉल्व करोगे तो कुछ ऐसा दिखेगा, देखो तो एम टू थ्री है ना, इसको रिप्लेस कर दो, Y three minus Y two by X three minus X two minus M one two क्या है, Y two minus Y one X two minus X one. इसको सॉल्व करते हैं, ठीक है। एलसीएम ले लो और मल्टीप्लाई कर दो, क्या हो जाएगा, Y three minus Y two X two minus X one minus Y two minus Y one into X three minus X two. ये तो भाई ये बच्चों वाला मैथमेटिक्स है, ग्रेटर देन ज़ीरो। और नीचे एलसीएम में क्या आ गया होगा, X three minus X two into X two minus X one, ठीक है। अब देखो X three minus X two और X two minus X one को उधर अगर भेज दो ज़ीरो की तरफ तो क्या हो जाएगा, Y three minus Y two X two minus X one minus Y two minus Y one X three minus X two should be greater than zero, ठीक है। ये होना चाहिए तभी हम करेक्ट जा रहे हैं, ठीक है, तभी हम करेक्ट जा रहे हैं। तो इसको दिमाग में रखना है, ठीक है। ये मेरा, इसको स्टार मार्क करके रखते हैं, ठीक है, इसको दिमाग में रखना होगा हमें, ठीक है। अब यहाँ तक तो समझ में आ गया, और ये डायग्राम भी आपको अच्छा लग रहा होगा ये वाला, है ना। अब, अब आपके मन में एक सवाल आ रहा होगा कि ठीक है P one P two P three कुछ ऐसा दिख रहा है, और मैंने थोड़ी देर पहले अभी ये बनाया था, P one P two P three, है ना। तो अब मैंने बोल दिया था कि अच्छा ये तो, ये तो गड़बड़ है क्योंकि कन-, कनकेव जैसा नेचर बन रहा है इसका, है ना, है ना। लेकिन मान लो अगर आपने पूछ, आ, आपके मन में क्वेश्चन आ रहा होगा कि हो सकता है कि ये जो है, इसको रुको इरेज करते हैं, हो सकता है ये कॉन्वेक्स जो कन, जो मेरा फेंसिंग है वो उसका ऊपर वाला पार्ट हो, है ना, और अंदर और भी ट्रीज हो यहाँ पर, और यहाँ पर कुछ ऐसा बन रहा हो, तब तो ये करेक्ट है ना, तब तो वैलिड है ये, ये वाला पार्ट तब अब तो वैलिड हो गया ना, ये जो पार्ट जो मैंने डिस्कार्ड कर दिया था ऊपर, ये पार्ट अब तो वैलिड हो गया। ये इनवैलिड कब हो रहा था, जब कुछ ऐसा बन रहा था, ऐसा टाइप, ये तब इनवैलिड हुआ। लेकिन देखो ये तो नीचे तरफ कुछ बन गया ना, ये जो है ऐसे नीचे की तरफ बन गया, ठीक है, तो अभी तो ये वैलिड हो रहा है। तो इससे बचने के लिए आप क्या कर सकते हो, आप कुछ मत करो, आप ना अपने कन्वेक्स हल को दो पार्ट में डिवाइड कर दो, है ना, ये अपर वाला हो जाएगा, ये लोअर वाला हो जाएगा, ठीक है। ये लोअर वाले के लिए ये कंडीशन है, है ना, और अपर वाले के लिए जस्ट उल्टा कंडीशन हो जाएगा, और क्या है ना, अपर वाले के लिए जस्ट उल्टा कंडीशन, सेम यही कंडीशन हो जाएगा।
तो अपर वाले के लिए क्या हो जाएगा, सेम कंडीशन हो जाएगा जो ऊपर का था, लेकिन बस हम साइन उल्टा कर देंगे क्योंकि जस्ट उल्टा चल रहा है अपर और लोअर का, है ना, लेस देन ज़ीरो हो जाएगा। तो अब ये दो चीज़ें हमें दिमाग में रखनी है कि लोअर के लिए ये कंडीशन सेटिस्फाई होना चाहिए तब ठीक है, और अपर के लिए ये सेटिस्फाई, ये, ये कंडीशन सेटिस्फाई होना चाहिए तभी ठीक है। अगर ऐसा नहीं है तो हम उस, हमें उस पॉइंट को डिस्कार्ड करना होगा, ठीक है। जैसे एक एग्जांपल ये लेके चलते हैं, ये एक पॉइंट था पी वन, उसके बाद ये एक पॉइंट था पी टू, ये एक पॉइंट था P three, P four, P five, P six, ठीक है। तो शुरू में मान लेते हैं हमने फेंसिंग ऐसे करी होगी पी वन पी टू की, फिर जैसे हमने देखा कि अच्छा पी थ्री की जब फेंसिंग कर रहे हैं तो हमारा ये लोअर पार्ट का है ना, ये लोअर का है, तो हमारा स्लोप जो है वो ग्रेटर देन ज़ीरो आ गया, जबकि लोअर मैंने क्या बोला था लेस देन ज़ीरो आना चाहिए। ये वाला जो इक्वेशन है वो लेस देन ज़ीरो आना, ग्रेटर देन ज़ीरो आना चाहिए, लेकिन लेस देन ज़ीरो आ जाएगा यहाँ पर। इसका मतलब क्या हुआ कि पी टू को हमें रिजेक्ट करना होगा, तो मतलब पी टू को हमने रिजेक्ट कर दिया, पी टू के लिए जो फेंसिंग करी थी, है ना, और फिर फेंसिंग ऐसे करेंगे, ठीक है। सिमिलरली हो सकता है फिर आपने बाद में पी थ्री के बाद पी टू को कनेक्ट कर दिया होगा, ठीक है। फिर पी टू से जब पी फोर को कनेक्ट करने गए तो आपने देखा कि जो इक्वेशन है वो ग्रेटर देन ज़ीरो होना चाहिए, बट आपका आ रहा है लेस देन ज़ीरो। तो सिमिलरली आप क्या करोगे, फिर ये फेंसिंग को अपडेट करके पी फोर को पी टू से कनेक्ट करोगे एंड सो ऑन। ये ऐसे कनेक्ट करोगे, फिर ये रिमूव करके पी टू को रिमूव करके ये डालोगे, ठीक है। तो इसी तरह चलता रहेगा आपका, और अंत में आप बच जाओगे बस उन पॉइंट्स के साथ, आप जो भी डेटा स्ट्रक्चर में अपने पॉइंट्स को डालोगे बस उन पॉइंट्स के साथ बच जाओगे जो आपका पैरामीटर में है, है ना, जो आपके सिर्फ पैरामीटर्स में है, ये सब बच, इस पे बच जाओगे, है ना, ये पॉइंट्स रह जाएगा आपके पास। तो इसका जो क्रक्स, जो मेन लॉजिक है वो यही है, ठीक है। अब आगे देखते हैं, अब देखते हैं कि इसको अप्रोच में कैसे लेंगे। वही है, कुछ कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है जो स्टोरी की तरह बताऊंगा, बस उसी को आपको उतारना होगा कोड में भी, ठीक है। तो कुछ कुछ पॉइंट्स है जो हमें रखने होंगे ध्यान में। सबसे पहला कि अभी थोड़ी देर पहले मैंने बताया था ना कि इसको अपर मानेंगे, इसको लोअर मानेंगे, और दोनों अपर के लिए आ, क्या होगा, अपर के लिए लेस देन ज़ीरो होना चाहिए तभी वो करेक्ट है, और लोअर के लिए ग्रेटर देन ज़ीरो होना चाहिए तभी वो करेक्ट है। चलो ठीक है, अब मान लेते हैं आपने बोल दिया कि ये मेरा अपर हो जाएगा, नेक्स्ट आप बोल रहे हो कि नहीं मैं जो हूँ मैं इसको अपर लूँगा, ये वाला, है ना। आप इसको अपर लोगे, इसको लोअर लेना चाह रहे हो, ठीक है, ये अपर है। आप किसी कहीं से भी लाइन क्रॉस करो और एक साइड को अपर मानो, एक साइड को लोअर मानो, तो उस तो आप क्या करो कि आप, ठीक है, अगर ऐसा है तो आप दो बना लो, दो डेटा स्ट्रक्चर बना लो, एक में आप लोअर स्टोर करना और एक में अपर स्टोर करना, ठीक है। दोनों में जितने, दोनों डेटा स्ट्रक्चर में मान लेते हैं, कोई ऐसा डेटा स्ट्रक्चर रख लेना जिसमें आसानी से पॉइंट्स आप डाल सको और हटा भी सकते हो सको, क्योंकि जो पॉइंट इनवैलिड है उसको याद करो हम हटा भी रहे थे, तो आसानी से पॉप कर सको, तो आप डी क्यू रख सकते हो, है ना, डी क्यू रख लो, क्योंकि आपको, अ, डे, फिर एक्सेस भी करने होंगे पॉइंट्स, है ना। ये वाला फॉर्मूला लगाने के लिए, ये फॉर्मूला लगाने के लिए आपको वापस से पॉइंट्स एक्सेस भी करने पड़ेंगे ताकि आसानी से एक्सेस कर सको। तो डी क्यू अच्छा भी है, उससे आप पॉप कर सकते हो और निकाल भी सकते हो एलिमेंट, आसानी से एक्सेस कर सकते हो, ठीक है। तो आप, अ, लोअर और अपर डी, अ, ले लेना डेटा स्ट्रक्चर, आप दोनों में पॉइंट्स डाल के चेक कर लेना, ठीक है। पॉइंट्स हम दोनों में डालेंगे और पॉइंट्स जब दोनों में डालेंगे फिर लास्ट में देखा जाएगा कि दोनों में जो यूनिक यूनिक पॉइंट्स हैं, ऑब्वियसली दोनों में हो सकता है कि डुप्लीकेट पॉइंट्स भी आ जाए, तो यूनिक पॉइंट्स हैं उनको हम आंसर में रिटर्न कर देंगे। तो ये तो दिमाग में आ गया कि चलो ठीक है, दो डेटा स्ट्रक्चर रख लेंगे, एक लोअर के लिए और अपर के लिए। दूसरा पॉइंट क्या, मैंने क्या बोला था, वो जो दो इक्वेशन है, है ना, जो दो इक्वेशन है, एक लोअर वाला इक्वेशन और एक अपर वाला इक्वेशन, है ना। तो लोअर वाला इक्वेशन जो लगेगा वो कौन से डेटा स्ट्रक्चर पे लगेगा, लोअर वाले डेटा स्ट्रक्चर में लगेगा। और उसके लिए क्या था, मैंने क्या बोला था कि जो इक्वेशन का वैल्यू होगा वो ग्रेटर देन जीरो होना चाहिए, अगर नहीं है तब पॉप करेंगे, है ना, हटा देंगे उस, उसको। और अपर वाला जो इक्वेशन था उसके लिए लेस देन जीरो होना चाहिए। और अपर वाला इक्वेशन किसके लिए चेक करोगे, डी क्यू में जो पॉइंट्स, सॉरी अपर वाले जो डी क्यू है उसमें जो पॉइंट्स है उस पर चेक करोगे, ठीक है, अपर इक्वेशन के लिए। और लेस देन ज़ीरो होना चाहिए, और अगर लेस देन ज़ीरो नहीं है तो आपको हटाना पड़ेगा उस पॉइंट को, है ना, अपने डी क्यू से, ठीक है। और एक चीज़ तो सबसे बेसिक सी चीज़, ये आपने इक्वेशन देखा ही होगा, यहाँ पर ये जो इक्वेशन है इसमें देख रहे हो, इस इक्वेशन को बनने में कम से कम कितने पॉइंट्स चाहिए, तीन पॉइंट्स चाहिए होंगे, देख रहे हो, X one, X two, X three, Y one, Y two, Y three, है ना। तो मिनिमम थ्री पॉइंट्स तो होने चाहिए हमारे पास, है ना, ताकि हम वो इक्वेशन लिख के चेक कर सकें कि अच्छा लेस देन ज़ीरो है या ग्रेटर देन ज़ीरो है, जो भी है, बट हमें कम से कम तीन पॉइंट्स तो चाहिए, है ना। और जो लास्ट पॉइंट जो मैं आपको बताना चाहता हूँ वो काफ़ी बेसिक है। आप खुद सोचो, अगर आपको फेंसिंग करनी होगी, है ना, और आपको सबसे ऑप्टिमल फेंसिंग करनी है, सस्ते वाली फेंसिंग करनी है, तो ऑब्वियस आप लेफ्ट मोस्ट से स्टार्ट करना चाहोगे ना, लेफ्ट मोस्ट कोऑर्डिनेट से। पहले इसको पकड़ोगे, फिर इसको पकड़ोगे, है ना, फिर इसको पकड़ोगे, फिर इसको पकड़ोगे, है ना, फिर इसको पकड़ोगे। तो ऑब्वियस है यानी कि आपको अपने कोऑर्डिनेट को सॉर्ट करना पड़ेगा, है ना, ताकि आप सबसे कम वाले एक्स कोऑर्डिनेट से स्टार्ट करो, है ना। तो कुछ ऐसा सॉर्ट करेंगे कि जो एक्स कोऑर्डिनेट्स है X one, X two, X three इस तरह इस फॉर्म में हो, और Y one, Y two, Y three इस तरह में हो, है ना। तो सिंपली सॉर्ट कर देंगे अपने इनपुट को, ठीक है। तो यही चीज़ें, ये तीन चार चीज़ें जो मैंने आपको समझाई हैं, है ना, और लेस देन ज़ीरो और ग्रेटर देन ज़ीरो कंसेप्ट वाला जो समझाया है, बिल्कुल सेम स्टोरी लिखेंगे कोड में भी, बस उतार देंगे। जो इक्वेशन बताया ये भी एकदम उतार देंगे बिल्कुल वैसे ही, ताकि आपको आप रिलेट कर सको इस स्टोरी से और आपको और अच्छे से फिर समझ में भी आएगा। तो चलो coding करते हैं इसका।
तो देखो क्वेश्चन बिल्कुल वही जो मैंने बताया था कि आपको कोऑर्डिनेट्स दे रखेंगे एक्स आई वाई आई के फॉर्म में, आपको एंटायर गार्डन को Fence करना है मिनिमम लेंथ ऑफ रोप के साथ, ठीक है। The garden is well fenced, garden fence तभी कहलाएगा जब सारे ट्रीज इंक्लोज हो जाएं, ठीक है, फेंसिंग से। और आपको कोऑर्डिनेट्स भेजने हैं उनके, उन ट्रीज़ के जो एग्जैक्टली लोकेटेड है Fence के पेरीमीटर पे, और मैंने यही एग्जांपल आपको बताया था, ठीक है। तो देखो कोड बिल्कुल वैसे ही करेंगे जैसे स्टोरी सिखाई थी, जो स्टोरी बताया था। सबसे पहले तो भाई मैंने क्या बोला था कि सॉर्ट कर लो, है ना, ट्रीज ट्रीज, ठीक है। सबसे पहले तो इसको सॉर्ट कर लो, तो सॉर्ट कर लिया। इसके बाद एक वेक्टर बना लेते हैं जिसमें हमें अपना रिजल्ट स्टोर करना है, ठीक है। इसमें अपना रिजल्ट डाल देंगे। अब उसके बाद मैंने क्या बोला था, अ, दो रखेंगे ना, अपर और लोअर, और दोनों क्या होंगे मेरे, डी क्यू होंगे, ठीक है। डी क्यू ऑफ पॉइंट्स होंगे ना, तो पॉइंट्स को मैं पेयर में स्टोर कर लेता हूँ, pair of X comma Y का, है ना। सिमिलरली इसको भी, या फिर दोनों सेम ही टाइप है तो यहाँ लिख देते हैं, एक अपर होगा एक लोअर होगा, है ना, दो वेरिएबल्स, ठीक है। अब इसके बाद देखो मैंने क्या बोला था कि वो जो इक्वेशन थे ना अपर और लोअर के, तो इक्वेशन को की वैल्यू निकालने के लिए एक अलग से फंक्शन लिख लेते हैं, है ना। इंट इसका नाम रखते हैं फाइंड इक्वेशन वैल्यू नाम रख लेते हैं, है ना। इसमें मैंने क्या बोला था, इसमें मैं तीन पॉइंट्स भेजूंगा, कम से कम तीन पॉइंट्स चाहिए थे ना मुझे, तो तीन पॉइंट भेजेंगे तो pair of int int and P one, ठीक है। तीन पॉइंट्स हमारे पास आएंगे जिससे हम वो इक्वेशन लिख के फिर चेक करेंगे value P one, P two and P three, ठीक है। क्या क्या, अ, थे हमारे, इंट एक्स वन P, P one dot first int X two P two dot first int X three P three dot first. यहाँ तक क्लियर है। फिर एक और, अब Y one Y two Y three निकाल लेते हैं। Y one P one dot second int Y two is equal to P two dot second int Y three is equal to P three dot second. ठीक है, यहाँ तक क्लियर है, ये हमने निकाल लिया और बस वही फॉर्मूला लिख देते हैं। फॉर्मूला क्या था हमारा, Y three minus Y two, Y three minus Y two into X two minus X one minus Y two minus Y one into X three minus X two. यही फॉर्मूला था। ठीक है, ये फॉर्मूला निकाल के मैंने दिखाया भी था एक्सप्लेन करते वक्त। ओके, तो भाई यहाँ से तो मुझे मिल जाएगा इक्वेशन का वैल्यू। अब मैं यहाँ पर चेक करता रहूँगा इसी फंक्शन को कॉल कर करके कि ग्रेटर देन ज़ीरो है या लेस देन ज़ीरो है अपर और लोअर के केस में। ठीक है, यहाँ पर आते हैं। अब हमारे पास जो जो पॉइंट्स आए हैं ट्रीज है ना, उस पर इटरेट करते हैं। ठीक है, फॉर ऑटो एंड पॉइंट मान लेते हैं, पॉइंट इन ट्रीज है ना, इटरेट कर रहे हैं। फॉर लूप लगाओ, कैसे भी फॉर लूप लिख सकते हो, ये मैं, मुझे ये अच्छा लगता है ऐसे लिखना। ठीक है, अब तो सबसे पहले तो साइज़ निकाल लेते हैं ना, एल लोअर वाले क्यू का साइज़ निकाल लिया है ना, क्योंकि मैंने क्या बोला था, कम से कम भाई हमारे पास तीन पॉइंट्स तो होने चाहिए ना, तीन पॉइंट्स तो होने चाहिए कम से कम हमारे पास। अपर डॉट साइज़, एक पॉइंट तो ये तो दिख ही रहा है मुझे ट्रीज में, जो ट्रीज में मैं इटरेट कर रहा हूँ, एक पॉइंट तो यहाँ से मिल गया है ना। और क्यू में जो क्यू हमारा डेटा स्ट्रक्चर है, कम से कम उसमें दो तो पॉइंट होने चाहिए ना, ताकि टोटल हमें तीन पॉइंट चाहिए ना फाइंड इक्वेशन के लिए, हमें कम से कम टोटल तीन पॉइंट चाहिए, तभी तो हम ये वाला फंक्शन कॉल कर पाएंगे। तो एक पॉइंट तो यहाँ से मिल गया, ये जो पॉइंट लिखा ये वाला, और जो क्यू है क्यू से हम निकाल लेंगे बाकी दो पॉइंट्स। ठीक है, अब देखो वाइल क्यू, क्यू का साइज कितना होना चाहिए, दो होना चाहिए, दो कम से कम तो दो होना चाहिए, और उसके बाद पॉइंट से एक, एक जो पॉइंट मुझे मिल रहा था, टोटल तीन पॉइंट्स हो जाएंगे। तो क्यू का साइज कम greater than equal to two होना चाहिए, and and find equation value. ठीक है, सबसे पहले लोअर का देखते हैं, लोअर का देखते हैं। ठीक है, ओके, अब इसमें तीन पॉइंट्स भेजने थे हमें, है ना, तीन पॉइंट्स भेजने थे। क्या क्या भेजेंगे, लोअर, लोअर के लास्ट टू पॉइंट्स कौन कौन से थे, लोअर का साइज कितना अभी एल है ना, तो एल माइनस टू से सेकंड लास्ट पॉइंट मिल जाएगा,
एल माइनस वन से लास्ट पॉइंट मिल जाएगा, ठीक है। ये तो मुझे मिल गया, ला, ला, दो पॉइंट मिल गया। और एक और पॉइंट कौन सा है, जो मेरा, जो अभी जो पॉइंट जिसमें मैं करेंटली हूँ पॉइंट है ना, तो इसको भी एज अ पेयर भेज देते हैं, point of, uh, zero and point of one, ठीक है, ये हमने भेज दिया। अब इस इक्व-, ये जो फाइंड इक्वेशन की जो वैल्यू आएगी, फाइंड इक्वेशन की जो वैल्यू आएगी, मैंने क्या बोला था, अगर ये लेस देन ज़ीरो हो गया तब तो भाई गड़बड़ है, क्योंकि मैंने क्या बोला था लोअर वाले में ग्रेटर देन ज़ीरो होना चाहिए, और अगर लेस देन ज़ीरो हो गया तो हमें भाई पॉप करना पड़ेगा उस पॉइंट को जो क्यू में है, मतलब वो पॉइंट गड़बड़ है, तो साइज़ घटा देंगे और क्यू का क्यू में पॉप अंडरस्कोर बैक जो लास्ट टू पॉइंट्स में थे एक पॉइंट को हमने पॉप कर दिया, और ये करते रहेंगे जब तक इनवैलिड आता रहेगा, ठीक है। सिमिलरली हम उस अपर के लिए करेंगे, अपर के लिए एल नहीं है यू है अपर का साइज़, फाइंड इक्वेशन वैल्यू के लिए अपर होगा यहाँ पर, है ना, अपर इधर भी अपर होगा, ये पॉइंट ज़ीरो और पॉइंट वन तो है। और अपर के लिए मैंने क्या बोला था कि लेस देन ज़ीरो होना चाहिए, लेकिन अगर ग्रेटर देन ज़ीरो है, जस्ट उल्टा है ना, अगर ग्रेटर देन ज़ीरो है तो हमें गड़बड़, मतलब गड़बड़ हो गई, फिर हमें उस पॉइंट के लास्ट पॉइंट को ये करना होगा, पॉप करना होगा, पॉप कर दिया यहाँ से, ठीक है। और ये सब जब हो जाए तो ठीक है, अभी जो करंट पॉइंट है वो हमारा वैलिड है तो उसको ऐड कर देते हैं, बाद में देखा जाएगा वो वैलिड हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो अपर डॉट पुश बैक कौन सा पॉइंट है, point of zero and point of one, है ना, अपर में डाल दिया और लोअर में भी डाल देते हैं, ठीक है, लोअर में भी हमने डाल दिया, ठीक है, पॉइंट ज़ीरो पॉइंट वन डाल दिया। अब ये हमारा, ये जो फॉर लूप है हमारा पूरे ट्री में इटरेट करके ये करता रहेगा हमारे लिए और हमारे डी क्यू को अपर और लोअर को पॉपुलेट कर देगा। अब ये चांसेस है कि हमने अपर और लोअर के दोनों पॉस-, दोनों पॉसिबिलिटीज़ को एक्सप्लोर किया ना, तो चांसेस है कि हमें डुप्लीकेट पॉइंट्स मिल जाए, अपर में भी कोई पॉइंट हो और वो सेम पॉइंट लोअर में भी हो सकता है, तो हमें यूनिक पॉइंट्स चाहिए। तो यूनिक पॉइंट्स के लिए क्या करते हैं, अ, एक सेट बना लेते हैं, set of pair of int int, ठीक है, और सेट में ऐड कर लेते हैं अपर और लोअर को। तो ऑब्वियस है सेट में सारे यूनिक ही ऐड होंगे, है ना। For auto and I T upper, I T ना बोल के पॉइंट बोलते हैं, ज़्यादा क्लियर लगता है, ठीक है। तो एस टी नाम दे देते हैं इसको, S T dot insert point, है ना। सिमिलरली, अ, जो मेरे अपर, ये तो अपर का ऐड कर दिया हमने, जो लोअर में है उसको भी ऐड कर देते हैं, है ना। ये अपर और लोअर को हमने कर दिया। अब सेट में ऑब्वियस है यूनिक एलिमेंट्स होते हैं, तो कुछ नहीं, बस सेट में अब जाके इटरेट कर लो। हमारा सेट ये था, अपने रिजल्ट वेरिएबल में आंसर को डाल दो, पुश अंडरस्कोर बैक, क्या क्या है, आई टी ना बोल के इसको पॉइंट बोलते हैं, पॉइंट, ठीक है, point dot first and point dot second, ठीक है। अब लास्ट में हम अपने आंसर को रिटर्न कर देंगे, रिजल्ट रिटर्न कर देंगे, ठीक है। इसको रन करके देखते हैं, देखते हैं एग्जाम्पल के test cases पास हो रहे हैं कि नहीं। ओके, तो एक्चुअली यहाँ पर क्या है कि हमने पॉइंट ज़ीरो पॉइंट वन को डायरेक्टली एक्सेस कर रहे हैं ना, एक वेरिएबल नहीं भेज रहे हैं, डायरेक्टली एक्सेस करके भेज रहे हैं। और यहाँ पर देखो एम परसेंट से रिसीव कर रहे हैं, जो कि गलत हो गया। तो यहाँ पर एम परसेंट बस हटा दो, ये सी प्लस प्लस का इशू है, ठीक है। तो एम परसेंट हटा दिया। अब इसको सबमिट करके देखते हैं। लेट्स सी कि पहले एग्जाम्पल test cases पास हो रहे कि नहीं। ग्रेट, पास हो गए। इसको सबमिट करके देखते हैं। आई होप सारे ही test cases पास हो जाएं। Great, we have solve this question and we have passed all the test cases. I hope आपको समझ में आया हो। क्वेश्चन ट्रिकी है थोड़ा सा, मतलब ट्रिकी भी नहीं बोल सकते हैं, क्वेश्चन ऐसा है जिसके बारे में पता नहीं होता जनरली हमें, है ना, थोड़ा मैथमेटिकल है। कोई भी डाउट होता है please raise it in the comment section, I try to help you out. See you guys in next video, thank you.